नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ रहे हैं जॉर्ज पंचम की नाक, कक्षा दस की हिंदी की पाठ्य पुस्तक कृतिका का द्वितीय पाठ। यह कमलेश्वर द्वारा रचित है। जॉर्ज पंचम एक ब्रिटिश शासक थे जिन्होंने 1910 से 1935 तक इंग्लैंड में शासन किया था। उस समय पे जो भारत था वो भी अंग्रेज़ों के अधीन था, इसीलिए जॉर्ज पंचम के स्टैचू अर्थात उनकी जो मूर्तियाँ थीं वो भारत के अंदर लगाई गई। इस पाठ के अंदर जॉर्ज पंचम की नाक का वर्णन है, जो उनकी स्टैचू की नाक है। तो आइए पाठ को पढ़कर इसे समझते हैं। यह बात उस समय की है जब इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ द्वितीय मई अपने पति के हिंदुस्तान पधारने वाली थी, यानी कि इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान आने वाली थी। अखबारों में उनकी चर्चा हो रही थी। रोज़ लंदन के अखबारों से खबरें आ रही थी कि शाही दौरे के लिए कैसी कैसी तैयारियाँ हो रही हैं। रानी एलिजाबेथ का दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर रानी कब क्या पहनेंगी। उनका सेक्रेटरी और शायद जासूस भी उनके पहले ही इस महाद्वीप का तूफानी दौरा करके करने वाला था। आखिर कोई मजाक तो था नहीं। जमाना चूँकि नया था, फौज फाटे के साथ निकलने के दिन बीत चुके थे, इसलिए फोटोग्राफरों की फौज तैयार हो रही थी। अर्थात पहले के समय में जो राजा महाराजा हुआ करते थे उनके साथ में सैनिक वगैरह चला करते थे, हाथी घोड़े आदि की सेनाएँ चलती थी, पैदल सैनिक चलते थे, अंगरक्षक चलते थे। तो वो कह रहे हैं कि ज़माना बदल चुका है तो अपने साथ में फौज लेकर नहीं चला जाता था, इसलिए फ़ोटोग्राफ़रों की फ़ौज तैयार हो रही थी। और फोटोग्राफ़र थे तो उन्होंने फ़ोटो लेनी थी, जिसके लिए रानी एलिज़ाबेथ के लिए अलग अलग तरह की पोशाकें तैयार की जा रही थी, ताकि वे किस दौरे पर या किस देश के दौरे पर किस तरह की पोशाकें पहनेंगी ये पहले से नियत हो सके। इंग्लैंड के अखबारों की कतरनें हिंदुस्तानी अखबारों में दूसरे दिन चिपकी नज़र आती थीं कि रानी ने एक ऐसा हल्के नीले रंग का सूट बनवाया है जिसका रेशमी कपड़ा हिंदुस्तान ने से मंगवाया गया है कि करीब 400 पाउंड खर्चा उस सूट पर आया है।
कहने का मतलब ये है कि इंग्लैंड के अखबारों में ये चर्चा होती थी कि रानी का सूट, उसका कपड़ा और उस पर आने वाला खर्चा, ये खबर इंग्लैंड के अखबार में छपती थी और वहीं से उस खबर को टीप कर यानी कि उठाकर हिंदुस्तानी अखबारों में भी छापा जाता था। रानी एलिजाबेथ की जन्मपत्री भी छपी, प्रिंस फिलिप के कारनामे छपे और तो और उनके नौकरों, बावर्चियों, खानसामों, अंगरक्षकों की पूरी की पूरी जीवनियाँ देखने में आई। शाही महल में रहने और पलने वाले कुत्तों तक की तस्वीरें अखबार में छप गईं। यानी कि अखबार में रानी एलिजाबेथ और उनके आसपास काम करने वाले सब या रहने वाले सभी लोगों से संबंधित खबरें छपने लगी। बड़ी धूम थी, बड़ा शोर शराबा था। शंख इंग्लैंड में बज रहा था और गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी। अर्थात कूच की तैयारी इंग्लैंड से हो रही थी, लेकिन उसका जो शोर था वो भारत तक पहुँच रहा था। इन खबरों से हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी। राजधानी में तहलका मचा हुआ था। जो रानी पाँच हजार रुपये का रेशमी सूट पहनकर पालम के हवाई अड्डे पर उतरेगी, उसके लिए कुछ तो होना ही चाहिए। कुछ क्या, बहुत कुछ होना चाहिए। ये बहुत पहले की बात है, इसलिए पाँच हज़ार रुपये का सूट बहुत मायने रखता था उस समय पे। तो इतना खर्चा अगर रानी की पोशाक में ही हो रहा है तो रानी के स्वागत में कुछ नया, कुछ बहुत कुछ, यानी कि कुछ विशेष होना चाहिए, ऐसा सबकी राय थी। जिसके बावर्ची पहले महायुद्ध में जान हथेली पर लेकर लड़ चुके हैं, उनकी शान शौकत के क्या कहने, और वही रानी दिल्ली आ रही है। नई दिल्ली ने अपनी तरफ देखा और बेशाख्ता मुँह से निकल गया, वह आए हमारे घर खुदा की रहमत। कभी हम उनको, कभी अपने घर को देखते हैं और देखते देखते दिल्ली का काया पलट होने लगा। काया पलट होने का मतलब उसका जो रूप था वो बदलने लगा, यानी कि रानी के स्वागत में दिल्ली को सजाया और संवारा जाने लगा। और करिश्मा तो यह था कि किसी ने किसी से नहीं कहा, किसी ने किसी को नहीं देखा, पर सड़कें जवान हो गई, बुढ़ापे की धूल साफ हो गई, इमारतों के नाज़नीनों की तरह श्रृंगार किया। इसका कहने का तात्पर्य ये है कि किसी प्रकार का आदेश नहीं आया था कि सफाई व्यवस्था होनी चाहिए, लेकिन बिना किसी के कहे, बिना किसी के देखे वहाँ सड़कें साफ की जाने लगी, धूल साफ होने लगी, इमारतों को नई दुल्हनों की तरह सजाया जाने लगा, उनका श्रृंगार होने लगा। लेकिन एक बड़ी मुश्किल पेश थी, वह थी जॉर्ज पंचम की नाक।
यानी कि उनकी मूर्ति की नाक। नई दिल्ली में सब कुछ था, सब कुछ होता जा रहा था, सब कुछ हो जाने की उम्मीद थी, पर जॉर्ज पंचम की नाक बड़ी मुसीबत थी। यानी कि सफ़ाई आदि का कार्य तो हो रहा था और चल रहा था और वो हो जाएगा, लेकिन एक जो चीज़ थी वो जॉर्ज पंचम की नाक, वो मुसीबत बनी हुई थी। देखिए कैसे बनी हुई थी। इस नाक की भी एक लंबी दास्तान है। इस नाक के लिए बड़े तहलके मचे थे। किसी वक्त आंदोलन हुए थे, राजनीतिक पार्टियों ने प्रस्ताव पास किए थे, चंदा जमा कराया गया, कुछ नेताओं ने भाषण भी दिए, गर्मा गर्म बहसें भी हुई थी, अखबारों के पन्ने रंग गए थे। बहस इस बात पर थी कि जॉर्ज पंचम की नाक रहने दी जाए या हटा दी जाए। और जैसा कि हर राजनीतिक आंदोलन में होता है, कुछ पक्ष में थे यानी और कुछ विपक्ष में, अर्थात कुछ कह रहे थे कि नाक रहने दी जाए और कुछ कह रहे थे नहीं रहने दी जाए, और ज़्यादातर लोग खामोश थे। खामोश रहने वालों की ताकत दोनों तरफ थी। यह आंदोलन चल रहा था। जॉर्ज पंचम की नाक के लिए हथियारबंद पहरेदार तैनात कर दिए गए, यानी कि उनके स्टैचू के पास में पहरेदार तैनात कर दिए गए। क्या मजाल कि कोई उनकी नाक तक पहुँच जाए, क्योंकि पक्ष और विपक्ष दोनों थे। कुछ लोग चाहते थे कि नाक रहने दी जाए, कुछ चाहते थे कर नाक हटा दी जाए। तो इसके लिए जब आशंका हुई कि न कुछ लोग नाक हटाने के पक्ष में हैं, तो नाक को बचाने के लिए पहरेदार नियुक्त कर दिए गए। हिंदुस्तान में जगह जगह ऐसी नाकें खड़ी थीं, यानी कि कई जगह उनकी मूर्तियां थीं और ऐसी जॉर्ज पंचम की नाकें भी उन मूर्तियों में थीं। और जिन तक लोगों के हाथ पहुंच गए उन्हें शान शौकत के साथ उतार कर अजायब घरों में पहुंचा दिया गया। कहीं कहीं तो शाही लाटों की नाकों के लिए गुरिल्ला युद्ध होता रहा, यानी कि वो जो शाही ख़ानदान के जो व्यक्तियों की जो मूर्तियां थीं उनके नाकों को काटने के लिए लोगों के बीच में युद्ध भी होता रहा। उस ज़माने में यह हादसा हुआ। इंडिया गेट के सामने वाली जॉर्ज पंचम की ना लाट की नाक एकाएक गायब हो गई। हथियारबंद पहरेदार अपनी जगह तैनात थे, गश्त लगती रही और लाट की नाक चली गई। अर्थात इतने पहरेदारों के नियुक्त होने के बावजूद भी जो जॉर्ज पंचम की लाट की नाक थी वह गायब हो गई। रानी आए और नाक ना हो, एकाएक परेशानी बढ़ी, क्योंकि रानी जो थी वो भी ब्रिटेन से ही संबंधित थी और जो जॉर्ज पंचम थे वो एक समय पे ब्रिटेन के राजा थे। <clears throat> गश्त लगती रानी आई और नाक न हो, एकाएक परेशानी बढ़ गई। बड़ी सरगर्मी शुरू हुई। देश के खैर ख्वाहों की एक मीटिंग बुलाई गई, यानी कि देश का भला चाहने वालों की एक मीटिंग बुलाई गई, क्योंकि उनको संदेह था कि रानी यहाँ पे आएँगी, उन्हें जॉर्ज पंचम की लाट पे नाक नहीं दिखेगी तो इसे वह अपने देश का अपमान समझेंगी और उसका कहीं ना कहीं जो बुरा आप कह सकते हैं ये उसका जो बुरा प्रभाव देश पर पड़ेगा। इसलिए देश का भला चाहने वालों की एक मीटिंग बुलाई गई और मसला पेश किया गया कि क्या किया जाए। वहाँ सभी सहमत थे कि अगर यह नाक नहीं तो हमारी भी नाक नहीं रह जाएगी, अर्थात हमारी भी नाक कट जाएगी, क्योंकि हमारे देश में जॉर्ज पंचम की नाक को काट दिया गया है, जो एक समय पे उस देश में राज्य करते थे। उच्च स्तर पर मशवरे हुए, दिमाग खरोचे गए और यह तय किया गया कि हर हालत में इस नाक का होना बहुत ज़रूरी है। यह तय होते ही एक मूर्तिकार को हुक्म दिया गया कि वह फौरन दिल्ली में हाजिर हो। मूर्तिकार यूँ तो कलाकार था, पर जरा पैसे से लाचार था। आते ही उसने हुक्कामों के चेहरे देखे। अजीब परेशानी थी उन चेहरों पर। कुछ लटके, कुछ उदास और कुछ बदहवास थे। उनकी हालत देखकर लाचार कलाकार की आँखों में आँसू आ गए। तभी एक आवाज़ सुनाई दी, मूर्तिकार, जॉर्ज पंचम की नाक लगानी है। मूर्तिकार ने सुना और जवाब दिया, नाक लग जाएगी, पर मुझे मालूम होना चाहिए कि यह लाट कब और कहाँ बनी थी। <clears throat> इस लाट के लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था। सब हुक्कामों ने एक दूसरे की तरफ ताका, ताका मतलब देखा। एक की नज़र ने दूसरे से कहा कि यह बताने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। खैर, मसला हल हुआ। एक क्लर्क को फ़ोन किया गया और इस बात की पूरी छानबीन करने का काम सौंप दिया गया। पुरातत्व विभाग की फाइलों के पेट चीरे गए पर कुछ पता नहीं चला, यानी कि उन फाइलों को खोला गया लेकिन उनसे भी कुछ पता नहीं चला। क्लर्क ने लौटकर कमेटी के सामने कांपते हुए बयान दिया, सर मेरी खता माफ़ हो, फाइलें सब कुछ हजम कर चुकी हैं, यानी कि फाइलों में दफन हो चुका है, अब यह जानकारी किसी के पास में नहीं है मौखिक रूप से। हुक्कामों के चेहरे पर उदासी के बादल छा गए। एक खास कमेटी बनाई गई और उसके जिम्मे यह काम दे दिया गया कि जैसे भी हो यह काम होना है और इस नाक के दारोमदार आप पर हैं। तो ये बात अब उन पर छोड़ दी गई है कि नाक लग जानी चाहिए। आखिर मूर्तिकार को फिर बुलाया गया, उसने मसला हल कर दिया। वह बोला, पत्थर की किस्म का ठीक पता नहीं चला तो परेशान मत होइए, मैं हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर जाऊंगा और ऐसा ही पत्थर खोज कर लाऊंगा। कमेटी के सदस्यों की जान में जान आई।
सभापति ने चलते चलते गर्व से कहा, ऐसी क्या चीज़ है जो हिंदुस्तान में मिलती नहीं है? हर चीज़ इस देश के गर्भ में छिपी हुई है। ज़रूरत खोज करने की है। खोज करने के लिए मेहनत करनी होगी। इस मेहनत का फल हमें मिलेगा। आने वाला ज़माना खुशहाल होगा। यह छोटा सा भाषण फ़ौरन अखबारों में छप गया। मूर्तिकार हिंदुस्तान के पहाड़ी प्रदेशों और पत्थरों की खानों के दौरे पर निकल गया ताकि वह उस मूर्ति के पत्थर को खोज कर ला सके। कुछ दिन बाद वह हताश लौटा। उसके चेहरे पर लानत बरस रही थी। उसने सिर लटका कर खबर दी, हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा खोज डाला पर इस किस्म का पत्थर कहीं नहीं मिला। यह पत्थर विदेशी है। सभापति ने तैस में आकर कहा, लानत है आपकी अक्ल पर। विदेशों की सारी चीज़ें हम अपना चुके हैं, दिल, दिमाग, तौर तरीके, रहन सहन। जब हिंदुस्तान में बाल डांस तक मिल जाता है तो पत्थर क्यों नहीं मिलता है? मूर्तिकार चुप खड़ा था। सहसा उसकी आँखों में चमक आ गई। उसने कहा, एक बात मैं कहना चाहूँगा, लेकिन इस शर्त पर कि यह बात अखबार वालों तक ना पहुँचे। सभापति की आँखों में भी चमक आई। चपरासी को हुक्म हुआ कि कमरे के सब दरवाजे बंद कर दिए गए। तब मूर्तिकार ने कहा, देश में अपने नेताओं की मूर्तियाँ भी हैं। अगर इजाज़त हो और आप लोग ठीक समझें तो। टेस्ट टेस्ट मेरा मतलब है तो जिसकी नाक इस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाया जाए। अर्थात वो ये कहना चाहता है कि हमारे देश के नेताओं की लाट भी यहाँ पर बनी हुई है। अगर किसी की नाक इसमें ठीक बैठ जाती है तो हम उसे काट कर इस लाट की नाक पर लगा सकते हैं। यह सुझाव उसके द्वारा दिया गया। सबने सबकी तरफ़ देखा। सबकी आँखों में एक क्षण की बदहवासी के बाद खुशी तैरने लगी, यानी कि उनको यह सुझाव अच्छा लगा। सभापति ने धीमे स्वर में कहा, लेकिन बड़ी होशियारी से। और मूर्तिकार फिर देश दौरे पर निकल पड़ा। जॉर्ज पंचम की खोई हुई नाक का नाप उसके पास था। दिल्ली से वह बम्बई पहुँचा। दादा भाई नौरोजी, गोखले, तिलक, शिवाजी, कावसजी, जहांगीर सबकी नाकें उसने टटोली, नापी और गुजरात की ओर भागा। गांधी जी, सरदार पटेल, विट्ठल भाई पटेल, महादेव देसाई की मूर्तियों को परखा और बंगाल की ओर चला। गुरुवेद गुरुदेव रविंद्रनाथ, सुभाष चंद्र बोस, राजा राम मोहन राय आदि को भी देखा। नाप जोख की और बिहार की तरफ़ चला। बिहार होता हुआ उत्तर प्रदेश की ओर आया। चंद्रशेखर आज़ाद, बिस्मिल, मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय की लाटों के पास गया। घबराहट में मद्रास भी पहुँचा, सत्यमूर्ति को भी देखा और मैसूर, केरल आदि सभी प्रदेशों का दौरा करता हुआ पंजाब पहुँचा। लाला लाजपत राय और भगत सिंह की लाटों से भी सामना हुआ।
आखिर दिल्ली पहुँचा और उसने अपनी मुश्किल बयान की। पूरे हिंदुस्तान की परिक्रमा कराया, सब मूर्तियाँ दिखाया, सबकी नाकों का नाप लिया, पर जॉर्ज पंचम की इस नाक से सब बड़ी निकली। यानी कि जॉर्ज पंचम की नाक अन्य मूर्तियों की नाक से छोटी है। यहाँ पर व्यंग्य करने का भी प्रयास किया जा रहा है कि हिंदुस्तान के लोगों की नाक जो होती है वो बड़ी होती है, जबकि जो ब्रिटेन के लोग थे वो उनकी नाक बहुत छोटी होती है। नाक छोटी होने का मतलब नाक सम्मान का प्रतीक होता है, तो उनके, उनका अपना खुद का सम्मान नहीं है, लेकिन हिंदुस्तान के लोग ऊँची नाक रखते हैं, अर्थात वे सम्मानजनक जीवन जीते हैं। सुनकर सब हताश हो गए और झुंझलाने लगे। मूर्तिकार ने ढांढस बताते हुए आगे कहा, सुना है कि बिहार सेक्रेटरिएट के सामने सन बयालीस में शहीद होने वाले बच्चों की मूर्तियाँ स्थापित हैं। शायद बच्चों की नाकें फिट बैठ जाए। यह सोचकर वहाँ भी पहुँचा, पर बच्चों की नाकें भी इससे कहीं बड़ी बैठती हैं। अब बताइए मैं क्या करूँ। इस कथन के माध्यम से भी यही बताने का प्रयास किया जा रहा है कि हिंदुस्तान के बड़े तो बड़े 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 नेता तो आप छोड़िए, जो छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने देश के लिए शहीद होकर देश का नाम ऊँचा किया, देश की नाक ऊँची की, उनकी नाक किससे बड़ी है? जॉर्ज पंचम की नाक से बड़ी है, यानी कि उनका ओहदा जॉर्ज पंचम से काफ़ी ऊँचा है। राजधानी में सब तैयारियाँ थी। <clears throat> जॉर्ज पंचम की लाट को मल मल कर नहलाया गया था, रोगन लगाया गया था, सब कुछ हो चुका था, सिर्फ नाक नहीं थी। बात फिर बड़े हुक्कामों तक पहुँची, बड़ी खलबली मची। अगर जॉर्ज पंचम के नाक न लग पाई तो फिर रानी का स्वागत करने का मतलब, यानी कि आप रानी का किसी भी तरह से स्वागत कर लो, कितनी ही अच्छी तरह से स्वागत कर लो, लेकिन अगर उनको ये पता चला कि जॉर्ज पंचम की नाक काटी गई है मूर्ति की, तो अन्य स्वागतों का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, अर्थात रानी फिर उनसे खुश नहीं होंगी। लेकिन मूर्तिकार पैसे से लाला, लाचार था, यानी हार मानने वाला कलाकार नहीं था। यानी कि अगर उससे पैसा दिया जाए तो वह किसी भी तरह से उस कार्य को कर लेता। एक हैरतअंगेज ख्याल उसके दिमाग में कौंधा और उसने पहली शर्त दोहराई। जिस कमरे में कमेटी हुई थी उसके दरवाजे फिर बंद हुए और मूर्तिकार ने अपनी नई योजना पेश की।
अर्थात उसने यही कहा कि बात अखबारों तक ना पहुँचे, कोई अन्य हमारी बात को ना सुने और इसी शर्त के साथ वह पुनः दरवाजे बंद करके अपनी योजना पेश करने लगा। चूँकि नाक लगाना एकदम ज़रूरी है, इसलिए मेरी राय है कि 40 करोड़ में से कोई एक ज़िंदा नाक काट कर लगा दी जाए। 40 करोड़ कहने का तात्पर्य, उस समय भारत की जो जनसंख्या थी वो 40 करोड़ थी। कहने का तात्पर्य, मूर्तिकार का यह सुझाव था कि किसी ज़िंदा व्यक्ति की नाक को काट कर जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर लगा दिया जाए। बात के साथ ही सन्नाटा छा गया। ये वाकई में एक स्तब्ध कर देने वाली बात थी कि किसी ज़िंदा व्यक्ति की नाक को काट कर जॉर्ज पंचम की नाक पे लगा दिया जाए। कुछ मिनटों की खामोशी के बाद सभापति ने सबकी तरफ़ देखा। सबकी, सबको परेशान देखकर मूर्तिकार कुछ अचकचाया, यानी कि थोड़ा सा चौंका और धीरे से बोला, आप लोग क्यों घबराते हैं? यह काम मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। नाक चुनना मेरा काम है, आपकी सिर्फ़ इजाज़त चाहिए। कानाफूसी हुई और मूर्तिकार को इजाज़त दे दी गई ताकि वह किसी व्यक्ति की जिसकी नाक जॉर्ज पंचम की लाट की नाक से नाप से मेल खाती हो, वह चुनकर उसे लगा सके। अखबारों में सिर्फ़ इतना छपा कि नाक का मसला हल हो गया है और राजपथ पर इंडिया गेट के पास वाली जॉर्ज पंचम की लाट के नाक लग रही है। यानी कि नाक के लिए मूर्तिकार को बोला गया है, ये अखबारों में छपा था। उसके बाद ये छपा था कि मूर्तिकार नाक के लिए देश का भ्रमण कर रहा है, पत्थरों को ढूंढ रहा है, ये सारी बातें तो जनता के बीच में साझा हुई थी। लेकिन जो अगली बात थी, नेताओं की मूर्तियों से ना, नाक लेकर जॉर्ज पंचम की लाट पे लगाने की और उसके बाद किसी ज़िंदा व्यक्ति की नाक काट कर लगाने की बात थी, यह बात अखबारों में नहीं छपी थी। लेकिन सिर्फ़ इतनी सी बात छपी थी कि नाक वाला मसला हल हो गया, अर्थात नाक के लिए व्यवस्था हो चुकी है और वह लग रही है। नाक लगने से पहले फिर हथियारबंद पहरेदारों की तैनाती हुई। मूर्ति के आसपास का तालाब सुखाकर साफ किया गया, उसकी रवाब निकाली गई और ताज़ा पानी डाला गया ताकि जो जिंदा नाक लगाई जाने वाली थी वह सूखने ना पाए।
इस बात की खबर जनता को नहीं थी। यह सब तैयारियाँ भीतर ही भीतर चल रही थी। रानी के आने का दिन नज़दीक आ रहा था। मूर्तिकार खुद अपने बताए हाल से परेशान था। ज़िंदा लाख लाने के लिए उसने कमेटी वालों से कुछ और मदद मांगी, वह उसे मिल गई, लेकिन इस हिदायत के साथ कि एक खास दिन हर हालत में नाक लग जानी चाहिए। और वह दिन आ गया। जॉर्ज पंचम के नाक लग गई। सब अखबारों ने खबरें छापी कि जॉर्ज पंचम के ज़िंदा नाक लगाई गई है, यानी ऐसी नाक जो कतई पत्थर की नहीं लगती। तो इस तरह की खबर अखबारों में छपी। लेकिन उस दिन के अखबारों में एक बात गौर करने की थी। उस दिन देश में कहीं भी किसी उद्घाटन की खबर नहीं थी। किसी ने कोई फीता नहीं काटा था, कोई सार्वजनिक सभा नहीं हुई थी, कहीं भी किसी का अभिनंदन नहीं हुआ था, कोई मान पत्र भेंट करने की नौबत नहीं आई थी, किसी हवाई अड्डे या स्टेशन पर स्वागत समारोह नहीं हुआ था, किसी का ताज़ा चित्र नहीं छपा था। सब अखबार खाली थे। पता नहीं क्यों ऐसा हुआ था। नाक तो सिर्फ एक चाहिए थी और वह भी बुत के लिए, बुत अर्थात मूर्ति के लिए। लेकिन किसी जिंदा व्यक्ति की नाक काटकर जॉर्ज पंचम की नाक पर लगा देने से भारतीय जो थे स्वयं को की नाक कटी हुई महसूस कर रहे थे, क्योंकि वे उस व्यक्ति के सम्मान के लिए एक व्यक्ति को की नाक को काट कर लगा रहे थे जिसने भारत पर कई वर्षों तक शासन किया था, अपने अत्याचारों से, अपनी गुलामी से भारत को परेशान किया था। उस व्यक्ति की लाट पर नाक लगाने के लिए एक जिंदा व्यक्ति की नाक काट कर लगा दी गई। इस तरह भारतवासियों की नाक कट गई। आशा है आपको पाठ समझ में आया होगा। धन्यवाद।